तो अब अगर आप सरकारी अस्पताल में जाएंगे और वहां पर डॉक्टर कहेगा कि दवा नहीं है, दवा आपको बाहर से लेना पड़ेगा, तब वहां पर उस डॉक्टर के ऊपर या वहां पर दवा का देखरेख करने वाला जो कर्मचारी होता है उसके ऊपर कार्रवाई होगी। बाकायदा सरकार की तरफ से निर्देश जारी हो चुका है। तेजस्वी यादव के स्वास्थ्य विभाग ने बाकायदा कह दिया है कि अब दवा कितना अस्पताल में है इसका ऑनलाइन तरीके से सब कुछ डेटा होगा। दवा कौन सी खत्म होने वाली है उसके पहले उस दवा के बारे में जानकारी देनी होगी, क्योंकि अस्पताल में किसी भी सूरत पर दवा खत्म नहीं होनी चाहिए। तेजस्वी यादव ने एक प्रकार से निर्देश दिया है, कहा है कि पांच दिन की दवा जो किसी भी मरीज को मुफ्त मिलती है वो मुफ्त मिलनी ही चाहिए, चाहे कोई भी स्थिति आ जाए। और अगर अस्पताल से दवा खत्म हो गई तो जो पदाधिकारी होंगे, जिनका काम होगा कि दवा की देखरेख करें, जिनका काम होगा कि ऑनलाइन पोर्टल पर दवा के बारे में बताएं कि कौन सी दवा खत्म होने वाली है, उनके ऊपर कार्रवाई होगी, उनको हटाया जाएगा। और कहीं ना कहीं आप कह सकते हैं कि एक खुशखबरी, क्योंकि सरकारी अस्पतालों में जब आप जाएंगे तब डॉक्टर या वहां पर दवा देने वाले जो पदाधिकारी होते हैं वो आमतौर पर कह देते हैं कि दवा खत्म है, बाहर से लीजिए। लेकिन अब सरकार ने इन सब का इंतजाम कर दिया है। आगे हम आपको पूरी जानकारी देंगे। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। स्वास्थ्य विभाग की तरफ से पूरा का पूरा एक ऑनलाइन सिस्टम बनाया गया है, पूरा का पूरा एक ऑनलाइन सिस्टम तैयार किया गया है। अब ऑनलाइन सिस्टम क्या है? तो ऑनलाइन सिस्टम यह है कि फ्री ड्रग इनिशिएटिव के तहत, मतलब कि जो फ्री दवा देना है, ये जो योजना है, इसके तहत सरकार की तरफ से सभी अस्पतालों को कह दिया गया है कि आप ऑनलाइन मॉनिटरिंग करेंगे। मतलब कि प्रतिदिन आपके अस्पताल में कितना दवा खर्च हुआ, कितना दवा कहां से आया, इन सब की जानकारी आप ऑनलाइन पोर्टल पर देंगे, जिससे कि सबका डेटा तैयार हो, सबको पता चले कि किस अस्पताल में कितनी दवा है, कितनी दवा नहीं है। सरकार ने बाकायदा कहा है कि कितना खपत होगा इसका आपको आकलन करना है। मतलब कि मान लीजिए कि आगे आने वाले सात दिनों में कितनी दवा की जरूरत पड़ सकती है आमतौर पर, इसका आकलन करके आपको बताना है, आपको दवा लेना है। और अगर ऐसा नहीं हुआ तब आप तैयार रहिए, क्योंकि आपके ऊपर कार्रवाई होगी। तेजस्वी ने पूरा का पूरा जो सिस्टम बनाया है उस सिस्टम के अनुसार ई औषधि पोर्टल पर सब कुछ दर्ज किया जाएगा, पूरा का पूरा अपडेट किया जाएगा। प्रतिदिन बताया जाएगा कि कितने दवाओं की जरूरत है, कितने दवा वहां पर कम होंगे और उस हिसाब से सप्लाई होगी। लेकिन अगर अस्पताल में कोई मरीज जाता है और उसको पांच दिन का दवा एकदम मुफ्त तुरंत नहीं मिलता है जो कि डॉक्टर लिखता है, तब उस पदाधिकारी के ऊपर, वहां पर दवा की देखरेख जो कर रहे होंगे उनके ऊपर कार्रवाई होगी। वो सीधे तौर पर नप सकते हैं, मतलब कि उनको हटाया जा सकता है। अब अपने आप में अब बेहद अच्छी खबर इसलिए है क्योंकि सरकारी अस्पतालों में दवा होता भी है, फिर भी दवा मरीज को नहीं मिल पाता। वहां पर जो डॉक्टर होते हैं, जो वहां पर कर्मचारी होते हैं, वो लापरवाही में टालते जाते हैं, कहते हैं कि दवा बाहर से ले लो, उस दवा की कालाबाजारी हो जाती है। लेकिन अब सरकार ने बाकायदा जब ऐसा नियम बनाया है, ठोस कदम उठाया है, पूरा का पूरा ऑनलाइन सिस्टम डेवलप करवा दिया गया है, तब एक प्रकार से लग रहा है कि सकारात्मक बदलाव आने वाले भविष्य में होकर रहेगा। फिलहाल जब से तेजस्वी यादव स्वास्थ्य मंत्रालय संभाल रहे हैं, तब से रोज कैसे सहूलियत मिले, आम जनता जब अस्पताल में पहुंचे तब उसको कैसे सब चीजों की जानकारी हो, कैसे उसको कोई टाल मटोल ना कर पाए, इन सब पर ध्यान दिया जा रहा है। और इसी के तहत पूरा का पूरा ऑनलाइन सिस्टम डेवलप हुआ है, जिसके तहत दवाओं की जानकारी ऑनलाइन प्रतिदिन अपडेट किया जाएगा, उसकी मॉनिटरिंग होगी, देखा जाएगा कि कोई दवा कम ना हो, किसी दवा की कमी ना हो। और अगर आप, आपके सरकारी अस्पताल में कोई दवा कोई डॉक्टर नहीं देता, तब निश्चित तौर पर आप इसकी शिकायत कर सकते हैं। हो सकता है आगे आने वाले समय में तेजस्वी यादव स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से बाकायदा कोई ऐसा सिस्टम बनाया जाए जहां आप आसानी से जाकर शिकायत कर सकते हैं। आगे अगर कुछ और जानकारी, कुछ नया अपडेट आएगा तो उसे हम आप तक पहुंचाएंगे। बाकी वीडियो को शेयर कीजिएगा, ज्यादा लोगों तक पहुंचाइएगा। आप Janta Junction देख रहे थे, कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।